नमस्कार मैं एस्टॉलेजर निमेलोजिस वास्थू कंसल्टेंट सरिता गुपता आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ किसी ने खूब कहा है कि कामियाबी में सफलता जब मिलती है जब हम उस सफलता के लिए लगातार परियास करते रहते हैं जिस परकार से एक चीटी निरंतर प्यास करती है परन्तु सही समय पर सही दिशा में किया गया परियासी सफलों पाता है यानि आप जब दिवार में एक हतौड़े से कील ठोगना चाहते तो आप बार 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 पर अगर वहीं करते हैं और लक्षे से नहीं भटकते और सही फैसला ले लेते हैं कि यही पिन पॉइंट है और यहां पर हमें कील लगानी है तो आपकी सफलता निश्चित है उसे दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती और सभी ग्रह जो है आपके लिए चाहे विरोधी हो परंतु आपका साथ देना शुरू कर देते हैं तो आज मैं बात कर दें करियर के लिए किस तरीके से कौन सा करियर चुने ताकि आपके लिए लाब रापतो जब भी बच्पन में पूछा जाता है कि आप क्या बनेंगे तो हमारी सोच अलग हो जाती है जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं अपनी सोच के प्रती सजग होते जाते हैं और हमें पता लग जाता है या हम सोचने लग जाते हैं कि हम क्या बनना जाते हैं कई बार हम किसी से इंस्पायर हो जाते हैं अपने किसी फैमिली मेंबर से अपने पैरेंट से किसी दोस्ते और रिश्यदार से परन तो उस तरफ हमारा रुजान चला जाता है जैसे सब्सक्राइब और सब्सक्राइब चेपी maic 17 intmayın को इनजीनियर को डॉक्तर ब्यूटिफिकेशन में कि ट्रेडिंग में मार्केटिंग में नेскतेश इनजीनियर है साइंटीस मनना ऐा आर्टेस्ट बनना है बैंकिंग में जानाया सिए बनना पीशेष ना को feta जाकता है छोटे चोटे उपआय कर सकते हैं और जो हम जरूरी है कि जनमकुडलि के सतारे क्या कहते हैं क्योंकि अगर कम्जोर है तो करें कि ऐसल स्टरॉंग बनाया जाएगा उसकी गर्वाजंगे को इंपरूब लग सकता है कि उसकी लाइफ की रूची के अनुसार उसका मिलान हो रहा है या नहीं ताकि आगे चल कर निराशा हाथ ना लगे यानि परिशानी का सामना ना करना पड़े अपनी सोच का कारे और साथ में रूची का कारे और सब्जेक्ट पढ़ने को मिले तो जिंदगी ज्या नौकरी करना चाहते हैं उसमें सफलता प्राप्त होगी मन चाहा फल आपको प्राप्त हो सकता है अगर उसको और कोई भी बाधा है तो उसको दूर करके आप सफलता प्राप्त कर सकते हैं जैसे कि अगर हमें पता चल जाए कि हमारा ब्रस्पती ग्रे स्ट्रॉंग है तो ब् प्रस्पति ग्रहाँ बहुत strong हो जाता है. मंगल की बात करें? मंगल सेना, property, sports, doctor, engineer, सर्जन आदी की बात करता है. तो क्या करें उसके लिए? तो उसके लिए क्या करें? लाल चंदान का टीका माथे पर लगाएं, बंद्रोत को केला खिलाने से लाब होता है. शनी की बात कर लें तो chemical, builder, building material, petrol pump, chemist, अनुसंधान, scientist, contractor, government related काम तो ये करना चाहते हैं तो क्या हो पाए करें शनी मंदिर में दिया चलाएं और कहां से की कटोरी में तेल डालकर अपना मुख देख करके छाया दान करें तो जो है लापरापत होगा अब सूरे की बात कर लें सूरे administration का, government job का, लकडी, property, medicine, doctor, photographic, गेहूं, wool, wood आदी का कारक है तो सूरे नमस्कार करने से लाप होता है गायतरी मंदर का जाप करने से भी लाप होता है अब बात कर लेते हैं चंद्रमा यानि moon की चंद्रमा है तो मोती, जोलरी, शंक, सीप, समुंदरी चीज़ों से लेकर करके डॉक्टर है तो beautification के, skin के, cold cuff से लेटें चीज़ों के लिए जो है ये आप सब कारे करते हैं तो आप जो है इसके लिए शिवजी जी को जल चड़ाए और मंदिर में एक बार महीने में रुद्रा विशेख जरूर करा ले अब मैं बात कर लेते हैं शुक्र यानी Venus की Dance, संगीत, Media, Film, Industry, Public Dealing, Ladies समान, Jewelry, Singing, Artistic समान, Interior से रिलेटेड, वास्तु से रिलेटेड, आजकल तो सजाने से वानने में कोई आप इवेंट में रिलेटेड काम कर सकते हैं तो यह आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहता है उसमें अगर कोई रुकावाट आ रही है तो दुरगा पूजा करें उससे लाब होगा सफेज चंदन का ठीका माथे पर लगाए इससे भी जो है आपके लाग के योग बनेंग कौन सेगर है आपके कहां बैठे में क्या डिग्री है क्या उनकी पोजीशन है कौन सेगर है देख रहे किन के साथ यूती है तो यह जान पाएंगे तो आप भी अपने भविश्य को बहतर बना सकते हैं अपने करियर में उच्छाई हच हो सकते हैं आप भी कुछ जानना चाह आते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट का सकते हैं परामर्श के लिए दिये गए नंबर पर कॉल का सकते हैं फिर मिलोगी नई सब्जेक के रहाद तब तक के लिए विदा लेती हूं धजयवाद